कहानी है 15 साल की विरिंदा की लुद्धाने के रहने वाली 23 जून की बात है 23 जून को विरिंदा की अगर बचाना है तो हार्ट ट्रांस्परांट करना पड़ेगा 23 जून 2024 यानि की पिछले मेने की बात है 24 जून से विरिंदा के उपर जो हमारा प्रोटोकॉल है वो अपलाई किया गया उनके पेरेंट्स ने उसी प्रोटोकॉल पर रखा जिसमें डियाएवी डाइट भी एक मुखे रूप था और उसके अगले 10 दिन के अंदर लगभग इस अबाउट 7 जूलाई इसी महिने एक शादी में वो डांस करती है तो बैट से लेके डांस स्टेज तक का ये 10 दिन का सफर बहुत ही इंस्पाइरिंग सफर है और ये सफर आप जानने वाले हैं अब उनसे मिलने वाले हैं ऑनलाइन लाइव 23 जुलाई जिस दिन चंद शेकर आजाद जहनती है लोकमान ने तिल तिलव जहनती भी उसी दिन है और इस दिन एक खास लाइव ट्रेनिंग आपके लिए मैं लेके आ रहा हूं और इसमें एक खास टेक्निक हम सीखेंगे इस दिन मैं लाउंच करूंगा मेरी अगली किताब मेरी अगली किताब को नाम है if you are the first responder English में या Hindi में अगर medical emergency हो तो क्या करे तो ये किताब का free link भी उस दिन मैं आपको provide करूंगा मैं उमीद करता हूं कि आप इस training का part बनेंगे बिंदा की कहानी से inspiration लेंगे और आप ये जानेंगे कि बड़े से बड़ा दिखने वाली जो बिमारियां हैं उनका आसान सालूशन घर बैठी ही हो सकता है कहां तो oxygen cylinder पे निर्भर कहां तो heart transplant की बात कहां तो एक simple सा protocol एक ऐसा protocol जिससे दस दिन के अंदर ही bed written एक patient dance floor में dance करती है तो ये बहुत ही important story है from the point of view of a patient तो पूरे देश में ऐसे बहुत सारे patients हैं जो सो bed written होंगे लेकिन एक छोटा सा protocol जिसमें mainly nitric oxide की production को body में बढ़ाना है ये protocol हम सीखेंगे याद रखिए हमारे sinus sinus एक reservoir है जहां पर nitric oxide को production होता है और वहीं से वो nitric oxide हमारे खास तरह पर respiratory system में move करता है उसकी movement को अगर हम बढ़ा दें तो बहुत बड़ी दिखने वाली बिमारियां भी बहुत जल्दी बड़ी तेज़ से ठीक हो सकती है ये खास तरह के टेकनीक है इससे पहले भी आप मेंसे वो लोग जो मुझे फॉलो करते रहे हैं DIP diet, 3 step fluid diet या grad system for kidney failure ये सारे टेकनीक से आपने सीखा और आपने किया और आपने पाया कि बहुत सालों तक बिमार रहते हुए भी जब आपने इन प्रोटोकल को अपनाया तो आप ये दवाईयां छूट गई आपका blood sugar normal हो गया blood pressure normal हो गया कई लोगों के dialysis छूट गए इस तरह के lab मिले इसी श्रिंखला में अगला टेकनीक जो मैं आप तक पहुचाऊंगा on 23rd July at 12 noon live आप मुसे जूड़ सकते हैं screen पे देवे link के साथ that is www.coronacal.tv या फिर आप live जूड़ सकते हैं ठीक इसी चैनल में जिस चैनल में आप ये वीडियो देख रहें और simultaneously in more than 100 YouTube channels live होगा और मकसद सिर्फ इतना है कि आप जहां कहीं भी हैं वहीं बैठे अपने घर में ही आप कुछ इस प्रदार के बदलाव करें अपने lifestyle में जिससे आप भेंकर से भेंकर बिमारी या फिर कोई medical emergency अगर आ जाए तो power आपके हाथ में हो आपके पास शमता उसे ठीक करने की तो उसका जो scientific aspect है उसका जो training aspect है वो सब कुछ एक करीब पौने दो घंते की अमरे ट्रेनिंग है यानि की बारा से दो बजे का time पर फ्री रखिये तेज जुलाई को तो मिलते हैं 23rd जुलाई at 12 noon in this channel जहां पर आप ये वीडियो देख रहे हैं या फिर अगर इस channel में नहीं आता बाई चांस तो at www.coronacal.tv all the best thank you धन्यवाद जय हिंद